नमस्कार फिल्मी बीट मैं आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ क्रतिका वर्मा ट्रोलर्स को जानवी कपूर का जवाब मुझे कोई फर्ग नहीं पड़ता शृदेवी की बेटी जानवी कपूर फिल्म धड़क से अपना बॉलिवूद डेब्यू करने जा रही है इसलिए इसे लेकर पबली की एकसाइटमेंट काफी ज्यादा है लेकिन जब फिल्म का ट्रेलर रिलीज हुआ तो बात उल्टी पड़ गई शशांग खेतान के निदेशन में बन रही फिल्म धड़क मराथी फिल्म सेराट की ओफीशल हिंदी रिमेक है लोगों ने धड़क का ट्रेलर रिलीज होने के बाद इसकी तुलना सेराट से करना शुरू कर दिया इतना ही नहीं अलग-अलग वजाओ को लेकर लोग फिल्म के लीड स्टार इशान खटर और जानवी कपूर को भी ट्रोल करने लगे थे लेकिन अब आखिरकार जानवी ने ट्रोलर्स को करारा जवाब दिया है और जानवी ने अपने जवाब में कहा है कि उन्हें ट्रोलर से फरक नहीं पड़ता वो बस उमीद करती है फिल्म धड़क को देखने के बाद लोगों के विचार बदलेंगे जानवी ने कहा कि मैं उस प्यार के लिए बहुत शुक्र गुजार हूँ जो मुझे मिला है ये बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा मुझे उमीद है कि जिन्हें ट्रेलर पसंद नहीं आया वो फिल्म देखने के बाद अपने विचारों को बदल लेंगे इसे के साथ जानवी कपूर ने सोशल मीडिया पर उनकी तस्वीरों पर कमेंट करने वालों को भी जवाब दिया है और कहा है कि वो इन सब से प्रभावित नहीं होती जानवी ने क्लियर कर दिया कि उन्हें फर्क नहीं पड़ता कि लोग उनके बारे में क्या सोचते है जानवी ने ये मूत और जवाब उन लोगों को भी दिया है जिन्होंने पिछले दिनों जिम से निकलते वक्त जानवी कैसी लग रही है उन पर टिपनी की थी विल वाकई में जानवी के बोल भी अपनी मम्मी श्रीदेवी की तरह ही बेबाक है विल अप ऐसे में देखने वाली बात ये होगी क्या वाकई में जानवी अपनी मम्मी श्रीदेवी के नक्षे कदमों पर चलते हुए बॉलिवुड में महरत हासल करेंगी या पर नहीं फिलाल इस वीडियो में बस इतना ही लेकिन आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा